हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। ये इस वीडियो में क्लास नाइन्थ के बच्चे पढ़ेंगे फिजिक्स का lecture number two. Lecture number first पढ़ लिया था, जिन बच्चों ने अभी तक नहीं पढ़ा है लेक्चर नंबर फर्स्ट, तो सबसे पहले लेक्चर नंबर फर्स्ट पढ़ें, ठीक है, उसके बाद लेक्चर नंबर सेकंड पढ़ाएंगे। ये भी, ये जो लेक्चर है वो सभी के लिए इंपॉर्टेंट, अगर क्लास टेंथ के भी बच्चे चाहें, फर्स्ट ईयर के बच्चे चाहें, वो भी देख सकते हैं, क्योंकि सदिश अदिश राशियों के बारे में बताया जाएगा, चाल वेग के बारे में बताया जाएगा, दूरी विस्थापन के बारे में बताया जाएगा, और ये जनरली साइंस में सभी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो ठीक है बच्चों, समय न बर्बाद करते हुए आप सभी का हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्या, lecture number two class nine. तो सबसे पहले देखो बात करते हैं सदिश राशियों की और अदिश राशियों की। सदिश और अदिश, देखो दो प्रकार की राशियां होती हैं दिशा और परिमाण के आधार पर। एक होती है सदिश राशि और दूसरी होती है अदिश। अब देखो इनको याद कैसे करेंगे, समझने से पहले देखो सदिश, देखो जैसे आपको सत्य होता है, सत्य का अगर आपको अपोजिट लिखना हो, विलोम शब्द लिखना हो, तो क्या करें, इसके आगे आ लगा दें, असत्य। सत्य का मतलब होता है जहाँ सत्य हो, असत्य का मतलब होता है जहाँ सत्य ना हो, हो गया असत्य। मतलब जिसके आगे आ लग गया वो उसकी अनुपस्थिति को बताता है, वो यह बताता है कि वो चीज़ वहाँ पे नहीं है। जैसे सत्य, तो सत्य के आगे आ लग गया, इसका मतलब जहाँ सत्य नहीं है उसको बोलते हैं असत्य। ऐसे देखो दिस, दिस का मतलब होता है दिशा। अब दिशा के आगे आ लग गया है तो इसका मतलब हो गया जहाँ पर क्या हो, दिशा ना हो, ठीक है। तो अदिश का मतलब हो गया जहाँ पे केवल और केवल का क्या हो, परिमाण हो, दिशा ना हो, दिशा ना हो, केवल और केवल परिमाण हो। सदिश की बात करें तो देखो सदिश का मतलब होता है, सा का मतलब आप समझ सकते हैं साथ, और दिश का मतलब दिशा। तो जहाँ पे क्या हो कि दिशा की भी आवश्यकता हो और परिमाण की भी आवश्यकता हो, उसको बोलते हैं सदिश राशियाँ। ये हो गई सदिश राशियाँ और ये अदिश राशियाँ। बाकी आपको थ्योरी साइड में दिख रही है। तो देखो क्या कहते हैं, अगर अदिश राशियों की परिभाषा बोलेंगे तो अदिश राशियाँ क्या होती हैं, वे भौतिक राशियाँ जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, क्या कहलाती हैं, अदिश राशियाँ। जैसे बात करें तो क्या होता है समय। समय आपको कभी भी दिशा बताकर नहीं बताया जाता है, दिशा के साथ नहीं बताया जाता है। जैसे आपसे पूछे कितने बजे हैं तो आप सीधे सीधे बताएंगे कितने बजे हैं, दो बजे, तीन बजे, तीन चार बजे। आप दिशा साथ में ऐड नहीं करेंगे, आप ये नहीं कहेंगे कि दो बजे के उत्तर की ओर दो बजे हैं या तीन दक्षिण की ओर बजे हैं, इसका कोई मतलब नहीं है दिशा का, ठीक है। जैसे आपसे बात कर दे दूरी, तो कह दे कि यहाँ से आगरा की दूरी कितनी है, तो आप डायरेक्ट बता देंगे ढाई सौ किलोमीटर, तीन सौ किलोमीटर, या आपके यहाँ से जितनी किलोमीटर होगी वो बता देंगे, ठीक है। तो उसमें दूरी के लिए दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। लेकिन आपसे पूछे कि हमें आगरा जाना है तो हम कैसे जाएं, मतलब विस्थापन पूछ रहा है, तब आप बताएंगे कि दो सौ किलोमीटर पूर्व की ओर जाएं या पश्चिम की ओर जाएं या कैसे मुड़े, ठीक है। तो जैसे हो गई समय, दूरी, द्रव्यमान। द्रव्यमान मतलब जैसे किसी वस्तु को आप लेने जाते हैं जो तौलने के लिए वस्तु होती है, जैसे आप दो लीटर दूध लेने गए तो इसमें दो लीटर नापने के लिए आपको दिशा की आवश्यकता नहीं होगी। या आप पाँच किलो चीनी लेने गए तो चीनी को लेने के लिए आप दुकानदार को ये नहीं बताएंगे कि आप पाँच किलो चीनी दक्षिण की ओर दे दीजिए, आप उससे सीधे सीधे बताएंगे पाँच किलोग्राम चीनी दे दीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार ये होती है सदिश राशियाँ। अब देखो इसके बाद कर बात करें, सॉरी ये होती हैं अदिश राशियाँ। और सदिश राशियाँ क्या होती हैं, वे भौतिक राशियाँ। परिभाषा कैसे देंगे, देखो इसकी परिभाषा आप ऐसे ही पहले उसको बाद में देखना थ्योरी, पहले ऐसे ही याद कर सकते हैं। कैसे याद करेंगे, वे भौतिक राशियाँ जिन्हें व्यक्त करने के लिए दिशा परिमाण के साथ दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, या जिन्हें व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं होती, क्या कहलाती हैं, सदिश राशियाँ कहलाती हैं। सदिश राशियों की एग्जाम्पल ये है और अन्य एग्जाम्पल आपको इसमें थ्योरी में दे रहा है। इसके बाद बात करते हैं सदिश राशियाँ, तो वे भौतिक राशियाँ जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण व दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, सदिश राशियाँ कहलाती हैं। जैसे आप बात करें कि विस्थापन, विस्थापन का एग्जाम्पल आपको समझाया हमने कि जैसे आपसे कोई चीज़ पूछ दे कि यहाँ से वहाँ तक जाना है, किस दिशा में है, तो विस्थापन हो जाएगा। जैसे होता है वेग, वेग में दिशा की आवश्यकता होती है। बल, बल आप एक निश्चित डायरेक्शन में ही बल लगाएंगे। आपसे कह रहा है कार एक दे रहा है और कार में आपसे बल लगाने को कह रहा है, ठीक है, ये कार है, आपसे आदमी कोई कह रहा है कि इस तरफ से इसमें बल लगाइए, आप इस तरफ से लगाने लगे तो क्या होगा, गलत हो जाएगा। जब उसमें बल लगाने को कहेगा तो एक निश्चित डायरेक्शन बताएगा कि किस डायरेक्शन में आपको बल लगाना है, किस दिशा में बल लगाना है, ठीक है, इत्यादि। और है वो आपको एग्जाम्पल में दिख रही हैं, ठीक है। तो अदिश और सदिश राशियाँ बच्चे उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गई। एक बार फिर से आप देख लीजिए जिससे आपको डेफिनेशन याद हो जाए, ठीक है। कैसे याद करेंगे, देखो सदिश अदिश राशियों की वे भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए केवल और केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है, क्या कहलाती हैं, अदिश राशियां कहलाती हैं, ठीक है। अदिश राशियों के एग्जाम्पल हो गए और अन्य एग्जाम्पल आपको उदाहरण दे रहा है थ्योरी में। सदिश राशियां क्या होती हैं, वे भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण व दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, क्या कहलाती हैं, सदिश राशियां कहलाती हैं, जैसे विस्थापन, वेग, बल इत्यादि, ठीक है। ये सब हो गई। इसके बाद देखिए, इसके बाद देखो एक और राशियां होती हैं जिनको बोलते हैं हम लोग प्रदिश राशियां।
ध्यान समझना इस बात को, वैसे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछा नहीं जाता है, लेकिन इनको समझना इसको ज़रूरी है। पहले देखो अदिश और सदिश के में अंतर समझ लीजिए। अदिश राशियाँ और सदिश राशियों में अंतर। व सदिश राशियों में अंतर। देखो फर्स्ट अंतर की बात करें, पहले अंतर की, तो जो पहला अंतर यही होता है कि इसके इसमें क्या करेंगे, इसमें परिभाषा लिख देंगे। परिभाषा क्या कि वही अदिश राशियों को पहले में क्या करेंगे, परिभाषा लिख देंगे अदिश और सदिश की, कि सदिश राशियाँ क्या इधर डालेंगे अदिश राशियाँ और इधर लिखेंगे सदिश राशियाँ, सदिश राशियाँ। इसके पहले पॉइंट में क्या करेंगे, अदिश की परिभाषा लिख देंगे। अदिश राशियों की परिभाषा आपको बताइए क्या होता है, वे भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए आ का मतलब अनुपस्थित हो, क्या दिश माने दिशा, जिसको व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, क्या कहलाती है, अदिश राशियां। और सदिश राशियों में इसकी परिभाषा लिख देंगे कि वे भौतिक राशियां जिन्हें व्यक्त करने के लिए परिमाण व दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, सदिश राशियां कहलाती हैं। दोनों के एग्जाम्पल दे देंगे। तो पहले में तो जो थ्योरी पहले लिखाई थी वही लिख देनी है। इसके बाद देखो बात करते हैं दूसरे पॉइंट में। तो दूसरे पॉइंट में याद रखना कि जो अदिश राशियां होती हैं वो साधारण नियमों द्वारा जोड़ी या घटाई जाती हैं। तो अदिश राशियां साधारण नियमों द्वारा जोड़ी जाती हैं। और जबकि जो सदिश राशियां होती हैं वो क्या होती हैं, गणितीय नियमों के अनुसार जोड़ी या घटाई जाती हैं। इसके दूसरे पॉइंट में लिखेंगे सदिश राशियां, ठीक है, जो गणितीय नियम होते हैं सदिश के गणितीय नियमों, इसके सदिश के नियम होते हैं, सदिश के गणितीय नियमों द्वारा जोड़ी व घटाई जाती है।
ठीक है, देखो वीडियो, वीडियो अगर क्लियर ना दिखा करे तो आप लोग क्या कीजिए, किया कीजिए, क्वालिटी बढ़ा लीजिए, लिया कीजिए। थ्री सिक्सटी पे देखिए, ज़्यादा आपका डाटा भी नहीं लगेगा और वीडियो क्लियर आपको दिखाई देगा। इसके बाद देखो ये हो गया। अब इसके देखो ये जो गणितीय नियम होते हैं सदिश के, वो आपको क्लास इलेवेंथ में पढ़ने को मिलेगा। वो जो नियम होते हैं वो होता है क्या कि जैसे आपका त्रिभुज, साधारण त्रिभुज का नियम, ठीक है, समांतर चतुर्भुज का नियम, ये सब नियम होते हैं, वो आपको क्लास इलेवेंथ में पढ़ने को मिलेगा। नाइन्थ में जो ज़रूरी है वो हम आपको पढ़ाए दे रहे हैं। फिर देखो तीसरा जो पॉइंट होता है, थर्ड और अंतिम पॉइंट, तीसरे पॉइंट में कहता है कि जो सदिश राशि, अदिश राशियाँ होती हैं तो इन्हें कैसे व्यक्त करते हैं, इन्हें एक अक्षर व परिमाण द्वारा व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। जैसे आपको समय बताना हो तो क्या होगा, समय का मात्रक क्या होता है, टी। जैसे दो सेकंड तो टू टी, ठीक है, या टी बराबर, तो इसको साधारण अक्षर द्वारा व्यक्त किया जाता है या एक अक्षर व परिमाण द्वारा व्यक्त किया जाता है। जबकि इसके थर्ड पॉइंट की बात करें तो इसे जो व्यक्त करते हैं वो क्या करते हैं, एक अक्षर के ऊपर, सदिश राशियों के ऊपर तीर लगाकर व्यक्त किया जाता है। तो सदिश राशियों के ऊपर तीर लगाकर व्यक्त किया जाता है। जैसे, जैसे त्वरण की बात करें तो जो त्वरण को व्यक्त करेंगे वो क्या करेंगे, ए से लिखते हैं, लेकिन इसके ऊपर क्या लगा देंगे, तीर। तो ये क्या हो गई, सदिश राशि, और ये सदिश राशि होती है त्वरण। तो बात समझ में आया। तो ये हो गया अदिश और सदिश का अंतर और अदिश और सदिश की परिभाषा आपने पहले पढ़ ली। तो एक समझ लीजिए, एक होता है प्रदिश राशियाँ। जैसे सदिश और अदिश होती हैं तो ऐसे ही होती हैं प्रदिश राशियाँ। प्रदिश राशियाँ क्या होती हैं, इनको बोलते हैं tensor quantity. अब देखो tensor quantity क्या होती है, प्रदिश राशियाँ, तो ये क्या होती हैं, इनमें दिशा भी होती है, दिशा भी होती है, परिमाण भी होता है, लेकिन ये सदिश नियमों का पालन नहीं करती हैं, सदिश नियमों का पालन नहीं करती।
नहीं करती हैं। तो ऐसी राशियां क्या कहलाती हैं? प्रदिश राशियां कहलाती हैं। ठीक है, सदिश नियमों का पालन कैसे नहीं करती हैं? मतलब कि ये साधारण बीजगणितीय नियमों द्वारा ही जोड़ी या घटाई जाती हैं। इनके लिए कोई विशेष वजह से सदिश को जोड़ने के लिए नियम होते हैं कि जो साधारण बीज सदिश नियमों के अनुसार जोड़ी या घटाई जाती हैं, लेकिन इनको क्या किया जाता है? साधारण बीजगणितीय नियमों द्वारा ही जोड़ा या घटाया जा सकता है। इनके एग्जाम्पल की बात करें तो इनके एग्जाम्पल में आता है जैसे वैद्युत धारा, ठीक है, वैद्युत धारा हो गया, जड़त्व आघूर्ण हो गया, प्रतिबल हो गया, विकृति हो गया, तो इत्यादि क्या है? प्रदिश राशियाँ। डेफिनेशन आपको साइड में दिख रही है, आप उसको नोट कर सकते हैं। इसके बाद देखो बात करते हैं दूरी की। देखो दूरी क्या होती है? दूरी होती है जैसे कोई गतिशील वस्तु है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक गई, तो इस स्थान की, इस मार्ग की जो संपूर्ण लंबाई होती है वही क्या होती है, क्या कहलाती है? दूरी कहलाती है। तो किसी गतिशील वस्तु द्वारा, डेफिनेशन में क्या लिखेगी, किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई को क्या कहते हैं? दूरी कहते हैं। कैसे भी चले वो, ठीक है, ये पूरा जो मार्ग होगा इसकी संपूर्ण लंबाई क्या कहलाएगी? दूरी कहलाएगी। तो किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। ठीक है, अब देखो बात करते हैं दूरी जो होती है वो कैसी राशि है? यह एक अदिश राशि है। ठीक है, और इसका जो एसआई मात्रक होता है या मूल मात्रक होता है वो क्या होता है? मीटर होता है। अब आपने समझा दूरी, दूरी के बाद बात करें विस्थापन की। विस्थापन क्या होता है? देखो विस्थापन क्या होता है, किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग, ये एक मार्ग हो गया, इसके प्रारंभिक और अंतिम बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी जो होती है वो क्या कहलाती है? विस्थापन कहलाती है। किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग के प्रारंभिक व न्यूनतम बिंदु के बीच की दूरी को, के न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? विस्थापन। जैसे ये अगर दो किलोमीटर है तो इसके लिए दूरी भी दो किलोमीटर है, यहाँ से यहाँ तक जाने पर विस्थापन भी दो किलोमीटर है। यहाँ से ऐसे आ जाए, ये अगर पता लगे तीन किलोमीटर हो, ये आपका एक किलोमीटर हो, ठीक है, तो ये दूरी अब यहाँ से यहाँ तक तय करने में कितनी तय की गई? दो और एक तीन, ये तीन किलोमीटर हो गई क्या दूरी। लेकिन अगर विस्थापन ये आपका जो दे रहा हो वो आपका हो दो किलोमीटर, ठीक है, तो ए बी सी पॉइंट, ध्यान से समझना, दूरी क्या हो गई? संपूर्ण तय किए गए मार्ग की संपूर्ण लंबाई। तो पहले यहाँ से यहाँ तक गई वस्तु, फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक गई, तो ये संपूर्ण लंबाई हो गई तीन किलोमीटर, तो ये क्या हो गई? दूरी। लेकिन विस्थापन में आपने क्या पढ़ा कि किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग के प्रारंभिक व अंतिम बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। तो प्रारंभिक व अंतिम बिंदुओं के बीच की जो न्यूनतम दूरी है वो कितनी है? दो किलोमीटर। ठीक है, ये एम्यूज कर रहे हैं हम लोग, मान रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगी?
दो किलोमीटर, तो ये कितना हो गया, तो ये नॉर्मल जो दूरी हो गई वो आपकी विस्थापन हो गया दो किलोमीटर। अब पता लगे ये यहाँ से भी वस्तु चल के इस प्रकार यहाँ पे आ गई, समझे। तो जब ये यहाँ से यहाँ आ गई तो दूरी कितनी तय की गई, दो एक तीन और दो पाँच किलोमीटर, तो दूरी हो गई पाँच किलोमीटर। लेकिन विस्थापन की अगर हम लोग बात करें तो विस्थापन क्या था, प्रारंभिक बिंदु भी यही है, अंतिम बिंदु भी यही है। तो प्रारंभिक और अंतिम बिंदुओं के बीच की जो दूरी है, distance है, वो क्या है, जीरो है लंबाई। तो जब विस्थापन क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो हो जाएगा। बात समझ में आई। तो अब ये क्या हो गया, तो आप विस्थापन की परिभाषा आप समझ गए होंगे बच्चों कि प्रारंभिक व अंतिम बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। विस्थापन कैसी राशि है, एक सदिश राशि है, जबकि दूरी कैसी राशि है, एक अदिश राशि है। बात करें अगर दूरी और विस्थापन के अंतर की, तो दूरी व विस्थापन में अंतर, दूरी और विस्थापन के अंतर की बात करें तो एक तरफ डालेंगे दूरी, दूसरी तरफ विस्थापन। देखो दूरी के अगर फर्स्ट पॉइंट में बात करें तो पहले पॉइंट में तो क्या करेंगे, इसकी परिभाषा ही लिख देंगे और इसमें इसकी परिभाषा लिख देंगे। परिभाषा आपको बता चुके हैं, वही आपको लिखना है। दूरी की परिभाषा क्या होती है, किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग के संपूर्ण लंबाई को दूरी कहते हैं। विस्थापन की परिभाषा क्या होती है, किसी गतिशील वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग के प्रारंभिक व अंतिम बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। बात करें इसके सेकंड पॉइंट की, तो जो दूरी कैसी राशि है, अदिश राशि है। दूरी अदिश राशि है। जबकि विस्थापन के सेकंड पॉइंट की बात करें तो विस्थापन कैसी राशि है, सदिश राशि है। यह एक सदिश राशि है। इसके बाद बात करें इसके थर्ड पॉइंट की, तीसरे पॉइंट की, तो देखो होता क्या है कि जो दूरी और विस्थापन की बात करें थर्ड पॉइंट की, तो विस्थापन सदैव क्या, दूरी सदैव क्या होती है, दूरी सदैव धनात्मक होती है।
जबकि विस्थापन क्या होता है? विस्थापन धनात्मक व ऋणात्मक अथवा शून्य भी हो सकता है। विस्थापन धनात्मक कॉमा ऋणात्मक व शून्य भी हो सकता है। ठीक है, इस पॉइंट को आप लोग समझ लीजिए। देखो, जैसे आपने यहाँ से चलना भी आपको समझाया था, यहाँ से आपने चलना चालू किया ए से बी तक आपको जाना है, ये दूरी दे रहा है पाँच किलोमीटर, ठीक है, तो इधर आपको जाना है। आपने क्या किया कि आप पहले इस तरफ गए दो किलोमीटर, तो जब दो किलोमीटर इस तरफ जाएंगे तो दूरी क्या होगी, दो किलोमीटर ही होगी, लेकिन विस्थापन क्या हो जाएगा, माइनस के दो हो जाएगा, क्योंकि हम उल्टा चले गए, दिशा भी बताना है। ठीक है, तो ये माइनस का दो हो जाएगा। तो इससे तो आपको समझ में आया कि विस्थापन क्या होगा, विस्थापन ऋणात्मक भी हो सकता है, जबकि दूरी केवल क्या हुई, धनात्मक। अब यहाँ से रिटर्न आए यहाँ तक, तो दूरी क्या हो गई यहाँ से यहाँ तक, पहले चले दो किलोमीटर दो, और ये फिर दो आए चार और पाँच ये, तो पाँच चार कितना हो गया नौ। जबकि विस्थापन दो एक चले फिर दो वापस आए, तो यहाँ तक आके विस्थापन क्या हो गया जीरो, और यहाँ तक चले तो पाँच किलोमीटर, तो विस्थापन केवल क्या रहा पाँच किलोमीटर। तो यहाँ गए और यहाँ आए तो यहाँ तक आने में भी विस्थापन क्या हुआ था, शून्य हुआ था, तो शून्य भी हो सकता है। यहाँ से यहाँ तक गए तो क्या था, प्लस का पाँच था, तो धनात्मक भी हो सकता है, प्लस का पाँच मतलब धनात्मक। तो दूरी सदैव क्या होती है, धनात्मक होती है, जबकि विस्थापन धनात्मक ऋणात्मक हुआ शून्य भी हो सकता है। ठीक है, दूरी क्या होगी, दूरी का मान विस्थापन के, एक और पॉइंट याद रखना विशेष में, कि दूरी का मान विस्थापन के बराबर भी हो सकता है और अलग भी हो सकता है। यहाँ से अगर यहाँ तक डायरेक्ट आते सीधे तो ये दूरी भी पाँच थी और विस्थापन भी पाँच था, लेकिन यहाँ से यहाँ तक गए तो दूरी प्लस के दो, विस्थापन माइनस दो। यहाँ से यहाँ तक पुनः आए तो दूरी प्लस के चार, दूरी चार किलोमीटर और विस्थापन जीरो, तो अलग-अलग भी हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं बच्चों दूरी और विस्थापन आपको समझ में आ गया होगा। देखो आप समझेंगे एक समान गति क्या होती है और असमान गति क्या होती है, यूनिफॉर्म मोशन। तो एक समान गति क्या होती है, जब कोई गतिशील वस्तु समान समय अंतरालों में समान दूरियां तय करे तो उसकी इस प्रकार की गति क्या कहलाती है, एक समान गति कहलाती है। फिर से समझना, जब कोई गतिशील वस्तु समान समय अंतरालों में समान दूरियां तय करे तो उसकी गति क्या कहलाती है, एक समान गति कहलाती है। ठीक है, जैसे कोई कार एक पहले एक घंटे में पचास किलोमीटर गई, फिर दूसरे एक घंटे में, मतलब एक घंटा फिर लगा, फिर एक घंटे में फिर 50 किलोमीटर जा रही। तो ये इस प्रकार क्या कर रही है, समान समय अंतरालों में, इसमें भी एक घंटे का समय लगा 50 किलोमीटर, इसमें भी एक घंटे का समय लगा 50 किलोमीटर, मतलब समान समय अंतरालों में समान दूरियां तय कर रही है, इसलिए इसकी चाल को क्या कहते हैं, एक समान चाल कहते हैं। ठीक है, थ्योरी आप लोग साइड से नोट कर लेंगे। एक समान चाल का जो ग्राफ होता है वो देखेंगे बच्चों कैसे बनता है, वो ऐसे बनता है। ये क्या है, एक समान गति का ग्राफ। इसको आप लोग यहाँ से बनाएंगे देख के, तो देखो ये क्या हो गया, समय, और ये क्या है, दूरी। तो जैसे ये यहाँ पे था एक घंटे, फिर यहाँ पे गया, फिर एक घंटे। इस बात को समझिएगा। जैसे ये 10 सेकंड में 20 मीटर गई, किसी गतिशील वस्तु ने दूरी तय की। फिर उसके बाद यहाँ पे जब आई, ये यहाँ पे 10 सेकंड था, यहाँ पे हो गया 20 सेकंड, 20 सेकंड में ये 40 मीटर गई। तो देखेंगे अगले 10 सेकंड में भी कितना गई ये दूरी, 20 मीटर ही गई है। तो समान समय अंतराल में क्या कर रही है, समान दूरी तय कर रही है। ये आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं। ठीक है, और इसका एक और फिगर देख लीजिए, ज़रूरी नहीं यहाँ से समय की गणना की जाए, चाल की दूरी की यहाँ से भी कर सकते हैं। पहले यहाँ पे स्थिर थी, इसके बाद चलना प्रारंभ हुई, तो ये हो गया समय, ये हो गई दूरी और ये हो गई गति। तो ये हो गया एक समान गति का ग्राफ, ऐसे बनेगा एक समान गति का ग्राफ। ठीक है, बिल्कुल एक सीधी रेखा होगी एक समान गति। तो अब देखो बात करें असमान गति। असमान गति क्या होता है, तो जब कोई गतिशील वस्तु क्या हो, भिन्न भिन्न समय अंतराल, समान समय अंतरालों में भिन्न भिन्न दूरियां तय करे, तो उसकी इस प्रकार की गति क्या कहलाती है, असमान गति कहलाती है। भिन्न समान समय अंतरालों में भिन्न भिन्न दूरियां तय करे, जैसे पहले एक घंटे में वो 50 किलोमीटर गई, फिर दूसरे एक घंटे में, अगले एक घंटे में क्या हुई, फिर वो साठ किलोमीटर गई। तो क्या हो रही है, समय समान है लेकिन दूरियां क्या है, भिन्न भिन्न है। तो जब कोई गतिशील वस्तु समान समय अंतरालों में भिन्न भिन्न दूरियां तय करे तो उसकी इस प्रकार की गति क्या कहलाती है, एक सम, भिन्न भिन्न दूरियां गति दूरियां तय करे तो उसकी इस प्रकार की गति क्या कहलाती है, असमान गति कहलाती है। असमान गति के लिए ग्राफ देखिए, इस प्रकार हो सकता है ग्राफ। ये क्या है, समय, ये क्या है, दूरी। इस प्रकार हो सकता है, निरंतर क्या हो रही है, गति बढ़ती जा रही है। ये है दूरी, ये है समय। इस प्रकार हो सकता है, क्या हो रहा है, निरंतर घट रहा है। ये हो गया समय। तो इस प्रकार क्या होगा, इसके ग्राफ बन सकते हैं असमान गति के।